चाहिए को अपना टोपिक जो चल रहा है वो चल रहा है जन-बते आंदुलन के मेरूं के बाद में अगर अपन देख टे हैं दूच्छा जाती चिसने वेद्रो किया यह थी मीना जन-बते अतर एंड़ौ अप्वारिन ने पड़ाथा किसाफो जटल मेना जनजाती का विद्रुख क्यों हुआ इसका कान यह तो पड़ाता शेब ने मैंने आपको बताये था और कि दूसा जल चाहँ के अंदर हिवाजित तो क्या कराती है चोकेदार मीना और दूसरा जमीदार मीना इस चोकेदार और जमीदार मीना उने डिफरेंस क्या है आपको मालम है चोकेदार के बारे में अपने बताये था कि इनका मुखे काम ही क्या था गाम की चोकेदारी करना यही है इनका काम गाम की चोकेदारी करना और जमीदार जो मीन है इनका काम क्या था इनका था बटाई पर कर्शीकारी करना यह था बटाई पर कर्शीकारी करना यह साब इनका काम था कर्शीकारी और बटाई पर जो एक कर्शीकारी करते थे यह भी कितने तरीके से करते थे तीन तरीके से जिसमें मैंने आपको बताए था कि एक तो कौन सा है बड़ा बट दूसरा है चोटा बट और तीसरा हाली बट यह यह कौन सा जाएगा हाली बट बड़ा बट में सारे संसादन आदे-ादे तो उपजी भी कितनी आदी-50% सोटा बट में सारा खर्चा तो मालक का और जो मिना परिवार हैं उसके सारी मैनत इसकी बात करेंगे अपन थो दूता बट मी कितना हो जाएगा है एक बट हटूप पटमी कितना है एक बटावा चार बाग यह तो देखो अपना कर्षिकारी था अब भी हुआ कि जो यह चोकीदारी मेना चोकीदारी का काम करते थे इनकी कार्ण से मेना जन जाती थी उसके प्रारम में इनके उपर यह कह सकते हैं कि दबा था कि इनको चोर परवर्ति का समझा जाता था किसाब जो चोरी करते थे यह चोरी करने का जो कारी यह है यह चोरी करने का कारी यह मेना ही करते हैं और विशेश रूप से इन मेनाओं की भूम्मी का सही यह इन्ही के सहएक से क्या होता है चोरी होती है तो पूरा वेचारा अलजाम जो भी आता था हो किन हिए ते म्मिनाओं के ओपर यह चोरी का तो एस बीदू देखो से पहले क्या क्या जाता है जो भारत सर्कार है कि इस भारत सर्कार फैससका economies 29 24 अनिसो चोराशी के चोराइव चोई चोईस केपे अंदर ट्रृबिवूनल है क्रिमिनल एक्ट यानी जनजाती ऐका क्रिमिनल ऐक्ट परित किया ठिrüबिनल है करीज़ कर्मिनल act करते हैं 1944 के अंदर और इसी ट्रिविनल कर्मिनल Act को कि दाद्री Act के नाम से जाना गया किस नाम जानते हैं इसको दाद्रime Act के नाम से जाना गया इसी कर्मिनल act का रूप जिसका नाम ठाा जरायम से क्याद ₺ जराइम पैसा तो यह जराइम पैसा के नाम से जराइम पैसा कानून 1930 1939-30 के अंदर 1930 के अंदर यह लागू हो जाता है 1930 के अंदर यह जराइम पैसा कानून जयपूर रियासत के अंदर लागू किया गया कऊश रियासद के अंदर यह पूर्यासत क्योंकि हमें मौलम है मीना जघंजाती है यह सबसे ज्यादा इनकी सरवादिक जन संग्या है सरवादिक जन संग्या कौन से जिले में रहती है ये पुरमी यह और आज की बात करें तो सबसे अधिक पड़ी लिखी सबसे अधिक पड़ी लिखी बात करें और शिक्षित अगर जन जाते की बात करें तो सबसे ज्यादा शिक्षित जन जाते भी कौन सी है मेना जन जाती है लेकिन पहले इनके ओपर ये था एक दाग तो जरायम पैसा कानून लागो किया गया 1930 के अंदर और 1930 में जब ये जरायम जरायम पैसा कानून लागो किया तो इस जरायम पैसा कानून में ऐसा कर दिया कि जो भी महिला प्रुस मीना महिला और प्रुस बारावर्षे अधिक आयू के हैं उनको क्या करना पड़ेगा रोजाना पास के थाने में हाजरी देनी पड़ेगी अब बेचारे काम करें रोज पर सब करती है यह रहते मुनी मगन सागर की क्या है मुझते गאני के आपकर बताय था कि मुद्य मगन सागर एक जैन मुद्य इसी नि मीना पुराण सो मेना पुराण घरंत मेनाओं पुराण गरंत इन्हों ने लिखा और इन्हों ने बताया था किसाम मेनाओं की कितने गोत्रे बाउंशों गोत्रे मेनाओं के बाउंशों गोत्रे मेनाओं के बताता है और मेनाओं में सुधारक के लिए सुधारक के लिए बहुत सारे कारी करता है इसलिए इसको मेना कि के लょक्व क्या करता है ये मीना चेत्रिय सवा की स्थापना 1933 के अंदर गड़ते हैं इसके नर्देशन के अंदर यह सबस्तों कि इस संस्ता श्रेपा सिल करता है लेकिन वास्ता में आंदोलन गत्य पघलता है समझा तो नहीं सकता potrzeb करते हैं इस सम्विलंच को उता है यह अदियक्स्ता करता है यह अधिक्स्ता को करते हैं पंडित बंशी floods करते हैं मुणी मगन सागर के परिणना से इस सम्मिलन का आईजन होता है और एक मीना नेता जो इसके अंदर भाग लेता है उसका नाम क्या था लक्षमी नाराएंट जी जर्वाल कौंदे साब लक्षमी नाराएंट जी जर्वाल भी इसके अंदर भाग लेते हैं और इसमें यह तैक किया गया कि हम पैसा कान उनको ठाने के लिए रोधी करना है और राष्ट इस्तर के जो नेता हैं उनको भी समस्या से अउगते कराना है ऐसा ही फिर एक संब्लन 1944 लाष्ट के अंदर ही देखो स्री माध्योपूर के अंदर भी होता है तो स्री माध्योपूर यह भी सिकर डिस्टिक में है और निमका थाना भी सिकर डिस्टिक में दोनों के अंदर ही मिनाओं का से मिलन हुआ यहां से मिनाओं ने ते किया कि हमें राष्ट इस्तर के ऊपर त कांपर साथ उद्यपूर के अंदर अखिल भारतिये अखिल बाहरतिये देशी राज्य लोग परिश्द बोल दीजिए या परजा परिश्द बोल दिये बात एक किया अखिल भारते देशी राज्य लोग के परिश्द इस परिश्द का देखो यहां पर सम्हिलन था और इस सम् कौन कर रहे थे पंडित जोआलाल नहरु ने इसकी अध्यक्स्ता की तो इसी समयलन के अंदर यह कि यह पंडित बंसिदर जी सर्मा लक्षिम नाराण जी जर्वाल ठक्र बपा जिसको आदिवासियों का मश्याभी का जाता है ठक्र बपा मुनि मगन सबद्रम साघर यह सबी लो भाग लेते आ tub outta पंडित जोए लाननर्व से मुलाका टेभके अपने अपने समधा से अध्यक्त करूत्या इनके समयशां से अगत करा है तो यहाँ पर देखो पंडिस्वाला नेरू के कहने पर यह इनके निविदन पर तो ज्यप्र के महराजात ते सवय मान सिंग जी देटे इस व्यां जी मान सिंग देटे न आदेश निकाला और मार्च 1946 के अंदर मार्च 1946 के अंदर इस जराएं पै बच्चुं दोनों को ही जराएम पैसा कानून से छोटे दी गई लेकिन अभी तक जराएम पैसा कानून पूरता है समापते नहीं वाता हैं। उसको पॉर्सद्वाइव अब ये लागू था अब क्या करता हैं शोकिदार मीना इन्टिक किया कि हमारे पर ये दाग लगा हुआ है ये दाग लगने का कारन एक ही है कि हम शोकिदार मीना हैं hence चोकिदारी करते हैं इसलिए जो भी ब्लेम लगता हो हमारे उपर लगता है तो हमें क्यों न चोकिदारी करना है छोड़ दे तो फिर इन चोकिदार मिनाओं ने ही इसी समय मार्च आज 1946 के अंदर समिलन किया और समिलन करके यह तेक किया कि आज के बाद में उन्हों ने सपत ली कि हम चोकिदारी का यह नहीं करेंगे बिल्कुल साब नहीं चोकिदारी करना चोड़ दिया और उसी दिन से पढ़ना लिखने का कम शुरू कर दिया और आज देखते हो हर जगह पर आरेस IPS उसके आरेस देख लो आरपेस देख लो आईस देख लो IPS देख लो बड़ी बड़ी जो भी हर जगह पर आपको मिनाओं का यह परभुत वह आपको नजर आएगा नोकरी के अंदर तब इससे ज्यादा पढ़ने लिखने लगए यह सिस्टेम इनका बेठा लेकिन अभी तक जराहिम पैसा कानून पूर्ट समाप्त नहीं हुआ जराहिम पैसा कानून पूर्ट जो समाप्त किया जाता है यह किया जाता है 1952 के अंदर 1902 के अंदर 1902 में जब हमारे आपर एक चुनिवी लोगतांत्रिक सरकार का गठन होता है और चुनिवी लोगतांत्रिक सर कार नहीं जराइम पैसा कानून को हमेशां हमेशा के लिए समांते कर दिया आगी बात समझेंगे यह तो देखो मेनाओं कहा था शेदी सी बात करें तो मेनाओं का मुखः जो विद्रो होता है मेना जन्जाति का ऐघनाउ से क्योंकि भारत सरकार ने ट्रिवुनेल क्र्मिनठ एट उनよし ही लागव क्या तो उन्हयों के अंदर उसी को दाध्री एक नेता जो ने में भाग लेता है वो कौन था लक्षमिनाराण जी जर्वार कौन लेता है लक्षमिनाराण जर्वार इसके बाद में मीना नेता किसे मिलते हैं उद्यपूर के अंदर पंडी जौल लाले नेरू से मिलते हैं पंडी जौल लाले नेरू से मिलते हैं पंडी जौल और बच्चों को छुट कप दी गई मार्च 1946 में और पूर्ण रूप से अगर ये जो जरहम पसा कानून समापत होता हो कब होता है 1922 के अंदर बता हो समझमा एक नहीं है यह तो देखो मिनाओं का था और मिनाओं के बाद में अब मुख्य रूप से जो अंदोलन होता हो कि इन अब देखो भीलों के अगर आपने बात करते हैं इस बील जन जाती है आपको मालम कि यह है मुल्लूप से अदिवासी और सबसे आधिवासी जो आधिमान हुआ है वो कौन है यह बीली है जंगलों में रहते हैं इस लिए इनको वन मानस भी करते हैं क्या बोलते हैं कि उसको और इन्हीं को क्या वह देते हैं कि अदिवासी बोल दिया जाता है सबसे ज़्यादा अगर अब भीलू की बात करें तो अगर वहुआ जाते हूं सबसे ज्यादा जनसिंख्या तो कि इनकी है मीनाओं की और मीनाओं के बाद में दूसर नमर किसका आता है भीलों के आता है सबसे ज्यादा जनसिंख्या को ने भीली है अब भीलों की बात करें तो इन भीलों की देखो सरवादिक जनसिंख्या इनकी सबसे ज्यादा जो जन संख्या है बताए कौन से जिले के अंदर है अगर संख्या बलके आदार पर देखें तो निशित रूप से कौन से जिले में यह है वो देपुर जिले में लेकिन परतिसत की साफ से अगर देखें कि परतिसत जन संख्या एक जिले की जिसे एक जिले में सो लोग हैं तो में से कितनी भील सबसे ज्यादा भील कौन से जिले में पाई जाते हैं अगर यह देखेंगे तो वह कौन से जाएगा वहां सोड़ा जाएगा क्योंकि आपको मालुएं बाद सोड़ा को अपना आदिवासी जिला मानते हैं और वहां सोड़ा के अंदर यह करीब 68% के लगभग भील यहां पर पाए जाते हैं पूरी जंसेंग्या में से 68% क्या हैं भील हैं बाद सोड़ा के अंदर है इसलिए तो इसको राज्तान का आदिवासी जिला अपने कहते हैं कहते हैं कहते हैं ऐसे देखो चंशंग्या के आदारपन दूसरा सबसे बड़ा अगर परतिसत के कर पर चित्तों वाड़ा के अंदर यह को graber दर यहां वाड़ा के अंदर मिलेंगे चित्तों गड़के अंदर मिलेंगे और राजसमन इन सभी जिगह पर राजसमन चितोडगड भील वड़ा परताफगड और उद्यपूर यानि यह तो किसके जिले आगए अपने मेवाड के आगए इनके अंदर भील मिलेंगे या फिर कांपर मिलेंगे आपको वागड के अंदर और वागड में मुख्यर उपसे पर उले इलाका है समझे वागड तो इस इलाके के अंदर जो भील रहते थे आपको मौलन में कि अनपड एस्टिक्षित लोग जंगल के अंदर रहते थे और जंगल में कंदमूल या जो भी वन उत्पाद होती थी इन वन उत्पाद से ही अपनी आजिवी का ये चलाते थे तो पहले किसी परकार के देखो इनको कोई समस्या नहीं थी इनको भी सबसे ज्यादा जो समस्या आती है यह समस्या कब आती है जब राजपताना में अंग्रेजुं का परवाब बढ़ जाता है जब तक अंग्रेजुं का परवाब नहीं बढ़ा तब तक भीलों को किसी भी परकार की कोई समस्या नहीं थी इनके सबसे ज्यादा जो आंदुलन करने के लिए इनको मजबूर होना पड़ा यह मजबूर होने का मुख्यकान यह था कि अंग्रेजियों के आने के बाद इनके जो इनके जो प्रमप्राएं हैं इनकी प्रमप्राओं में सेप क्या जाने लग और आदिवासी कहते किसे है या जन जाती किसे कहते है जन जाती वही जाते कहलाती है जो अपनी प्रमप्राओं से किसी परकार का कोई समझोता नहीं करती है अपनी प्रमप्राओं को स्रेष्ट मानती है और अपनी प्रमप्राओं में यकीने करती है उसमें किसी भी परकार का बदलाब ये सविकारे नहीं करती है एसी ही जातियों को भारत सरकार द्वारा राश्टपती के द्वारा इनको जन जाती के अंदर सामिल किया जाता है जन जाती है या नहीं है ये निर्दान कोन करता है राश्टपती के द्वारा होता है हमारे संसद उसको प्रस्ताव लाती ह और राष्ट पति फिर निर्दाट करता है यह जनजाती है या नहीं है ऐसा नहीं है कि हर किसी को जनजाती के अंदर सामिल कर लिया जाता है और राष्ट पति के द्वारे किया जाता है और उनके सबसे मुखे लक्षनी एक है कि ये अपनी प्रमप्राओं को स्वेश्ट मानते हैं और अपनी प्रमप्राओं में किसी भी परकार का कोई भी बदलाव ये सविकारे नहीं करते हैं यह तो अपन देखते हैं अक्सर अकबारों में आता रहता है कभी किस को लेकर कभी किस को लेकर हमेशा आपको जैसे दापा पढ़ता को लेकर अक्सर आता रहता है दापा पढ़ता को लेकर आता है क्या होती है दापा पढ़ता है जानते हो नाम ही सुना है ना दापा पढ़त और भी लुंबड़ी खुशी होती है क्योंकि हमारे को क्या करना पड़ता है जो लड़की वाली को दहिज देना पड़ता है और भी लों के नर्चाश उल्टा काम होता है लड़के वाली को देना पड़ता है सारा काम वद्धुका मुल्य चुकाना पड़ता है और वद्धु जैसे किसी दाफ़ा की रकमते है कर ली पचासाथ जार दूर्शा भी पैसे वाला है उस नहीं कहा कि पचासथ जार नहीं मैं तुमको एक लाग रुपर देता हूँ तो पहले जिसके साथ व्यूआ किया था उसको तो पचास जार रिप उसको मिल जाएंगे और उसके बापको पचाजार रुपे एक्स्ट्रा मिल जाएंगे और वो एक लाग रुपे लेकर उसके बजाए दूर से के साथ क्या कर देगा अपने लटकी का विवा कर देगा ऐसा कहलाता है नाता भड़ता तो ये भी इनके अंदर खुब चपाया जाता है तो इनके प्रमपराएं हैं ना ये अपने प्रमपराओं में किशी भी परकार का कोई हद से कभी सविकारे नहीं करते हैं लेकिन जैसे देखो अंग्रेज़ुं का हमारे आपर परवा पड़ा और इन मेवाड और मारवाड रियास्त ने अंग्रेजियों के साथ समझोदाय किया राजपताने के सभी रियास्त ने समझोदाय कर लिया तो उसके बाद में इनका परवाब बढ़ता गया और इनका मुखे काम था ये तो ये प्रमप्राओं अगर हम इतना जानते भी नहीं थे ये तो बिल्कुल साथ आदनी ताके चकर के अंदर उनके जो प्रातन प्रमप्राए हैं उनको सभाब करना चाते थे और इन भीलों से भी वो कर वसूल करना चाते थे इसी बात को लेकर जब इनके अधिकारों के अवेहल ना होने लगी अंग्रेजन के प्रवाव से तो इन्होंने क्या क्या साथ आंदोलन का रूखे अपना आप देखो भीलों के आंदोलन की बात करें अपन तो भील आंदोलन को अपन दो बागों बार सकते हैं एक तो भीलों का प्रारंबिक आंदोलन और एक भीलों का जो नेता है उनके नितरतों में आंदोलन चिरी में आजाएगा एक तो आपको मौलम है बगत बंती आंदोलन और एक किसी में आजाएगा एक की आंदोलन बगत बंती और एक की आंदोलन प्रारंबिक आंदोलन की बात करें पहले 1818 से लेकर करें इनका बात करें बात करें तक यह अंदोलन कुई हूए इसका काण क्या था देखो सबसे पहला कारण तो इनका यह था ये भील खुद दो कर्व असूल करते थे एक का था रखवाली कर और दूर सा था बोलाई कर एक कौन सा था बोलाई कर और वेशे अपन जानते हैं कर्व असूल करने का दिकार किसका होता है राज्य का होता है कर्व असूल कौन करता है राज्य करता है लेकिन यहां पर मामला उल्टा था यह रखवाली कर और बोलाए कर कौन वस्ल कर देते हैं? भील कर देते हैं? और यह भीलों की आए का मुख्य स्रोथ है जैसे अपन कहीं मराठा पड़ते हैं मराठों के समय पड़ते हैं और दूसरा कौन सा था सरदेश मुख्य एक तो चौत वसूली और दूसरा कौन सा था सरदेश मुख्य चौत वसूली राज्ये से वसूल करते थे उपज का एक बटावा चार बाग फिर हम आपके यहां पर लोट पाटे नहीं मचाएंगे सरदेश मुख्य यह शिवाजी दस्वां बाग सर्देश मुकर के रूबे वसल किया जाता था एसा ही राज-पताना की बात करें तो हमारी ये काम कौन करते थे मिना इसको भील करते थे और भिलों ने कौन सा कर वसल किया रखवाली कर और दूर सा कौन सा बोलाएकर देखो रखवाली कर क्या है कि जैसे भीलों की ये पाल है और भीलों की पाल के पास में इदर देसे और दूर सी जात्यों का ये गाम ये है दूर सा गाम ये है तीसरा गाम ये है ये ए गाम ये बी गाम ये सी गाम ये अलग जात्यों के हैं यह अलग जाते हुए डाणी है तो इनके आप कोई लूट पार्ट नहीं मचाए है और अपने इलाके के पास में इनको सुरुक्षित है रहने दे रहे हैं इसके एवज के अंदर यह क्या करते थे एक निशित रकम इनसे वसूल करते थे और वही निशित रकम क्या करते थी रखवाली के एवज के अंदर साल के अंतमिया जब पसल निकालते हैं उनको एक निशित भाग अपने उनको देते हैं देते हैं ऐसा इनका था यह भी जब पसल निकालते थे ना तब पसल में से एक निशित भाग रखवाली के रूप में लेते थे और यह इनके आय का एक कर अगर नहीं सब्सक्राइबंक मतलब उसके साथ ऐसा विरिवार करते कि उसको जानी नहीं देते उसका कुसी प्रकार के सार्ग सथीए === सकते थे और सरफ मजबूरी में उनको क्या करना पड़ता था यह बोलाय कर उनको देना पड़ता था बिशेशिस्कर पर देखो उस वक्त जो एक लिंग जी के आते थे आपको मालम है एक लिंग जी के वचारोट देखोगी आप कलासपुर के आसपास में तो यह भी भी इलाका ही है यहां पर पर दोनुद परसिदिस्तान एक लिंग जी और रिशब देव जी तो कोई कोई भी सरदालू जो यहां पर आता इस इलाके के अंदर और वो भीलों के लाके से आता तो उन्हें एक निश्चित रूप में बोलाई कर भीलों को देना ही पड़ता जब तक यह बोलाई कर नहीं देते तब तक इनको इधर से नहीं गुजरने दिया जाता आगी बास समझ मे तो किस ना जाए किसा आप रखवाले कर या बोलाई कर किन के दोरा वसूल किया जाता था बीलों के दोरा वसूल किया जाने वाले कर कौन कौन से थे रखवाले कर और बोलाई कर अब अंग्रेजियों को यह नागवार गुजरा कि यार कर वसूल करने का काम दो कौन करता है कर वसूल करने का काम तो क्यों लाहर क्यों राज्य का होता है राज्य वसूल कर सकता है यह भील कौन होते हैं कर वसूल करने का तो एक तो देखो रोने जो अंग्रेजु के प्रवाव से आपको मालवन अचे तेरा जनवरी 1818 को मेवाड ने अंग्रेजु के साथ समझोता कर ल किससे में आपको मालम होगा अजमेर्ष मेरवाड़ा का अगरेवाड़ गता rozp कर ऐcent रत म कि यह ज़ैदा से ज्यादा रेविन्य0 ड़डर राजस रपडेगा तो इन वना से इसका आएगा राजसव बढ़ाना चाहते थे हब राजसों बढ़ाने के लिए इन्होंने क्या किया कि जो भीलों का इलाका है पर बिल जन जाती बहुंसा आś मैं युझी परकाश यहiाद करौछा करता है कि उसका मेवाड का भील वाउली है भूमत विसेंच्ट पर प्रवत्ती यहां पर भील जन जाती बहुत निवास करती है वह चेत्र क्या कलाता है बहुम्मट के नाम से जाना जाता है आगे बार समझ में तो बहुम्मट के ऐसे ही मगरा छेतर के मगरा यान जो मेदानी वहाग है और मेदानी वहाग के जो भील है वो सारा वो मेदानी वहाग के पुरा छेतर है जैसे वो लबगड के आसपास का वो क्या कलाता है सारा मगरा छेतर के भौमट के और अन्य छेतरों के जो भी भील थे इन सबी भीलों के उ वनू अत्ताद पर कर लगा दिया है कि वनू के उपर जो उत्ताद प्राप्त कर रहे हैं इनके वपर राज्ज्य का हिसा होना चाहिए वनू की उपर पर दिखा होना चाहिए ऐसब की आपको मालम है जल जंगल Sug Advisor किसके साथ आधिवासी加ई और जंगलों का वन वासी वन में रहने वाले इनको बोला गया है तो यह वन पर अपना ही अधिकार मानते थे और वन की उपजीनी का होताता रियासत ने अभी तक इन पर किसी पर कोई से पर नहीं किया लेकिन अंग्रेजुनी आने के बाद में क्या कर दिया यह तो इनकी वन बाद को लेकर इन भेलों ने प्रारम में आंदोलन किया था और इनका जो आंदोलन था वो कैसा था एक हिंसक आंदोलन किया पूंड रूप से लिट्रेर परसन आदमी आ है तो वह कहीं भी देख लो वो तो आंदोलन करेगा तो ऐसा ही करेगा न पढ़ा लेकिन यह लोग क् इसाब इन्होंने क्या किया अपने अपने गमेतियों के कहने पर गमेतिय आप जानते हैं किसको कहते हैं भीलों का जो पाल का मुख्या होता है ना वो पाल का मुख्या क्या कहलता है गमेति और वो इनके लिए सब कुछ होता है गमेति ने आदेश दे दिया गमेति के खिलाब क बॉलाई और रकवाली कर माप करने यानि इसको रोक लगाने और वनोत पाथ के उपर जब टेक्स लगा दिया तो भीलोने साफ आंदोलन प्रारंबे कर दिया और यह आंदोलन धीरे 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 जाकर एक खिंसक रूप यह ले लिता है अब इस आंदोलन को रोकने के लिए द जोदपूर लीजन की मेवाड और मारवाड दोनों ने मिलकर दोनों के कहने पर काग साब जोदपूर लीजन ये बटालेन किस्ता अपना की और इस जोदपूर लीजन का जो मुख्याले बनाए गया कि मुख्याले कहां पर बनाए गया एरिनपुरा जो कामरे पढ़ता है प ख्याले का बढ़ता है एरिन प्रा के अंदर और इस जोद्पूर लिजन की स्थापना का उद्दे से एक ही था मारवाड और मेवाड के सिमा के पास में जो ये भील हैं इन भीलों के विद्रों को दबाने के लिए इन्होंने जोद्पूर लिजन की स्थापना की थी आगे बा के अंदर अब 1941 के अंदर 1941 के अंदर अंग्रेज अधिकारियों ने अंग्रेज उने इनको सलाह दी कि हमें क्या करना चाहिए एक भीलू की ही बटालियन बनानी चाहिए तो उन्जोबाइस कंदर मेर वाराब बटालियन की स्ताफ नापना हुई और मेर वारा बटालियन की स्ताफन रहे जाए जो चित्र है वहाँ पर सांती स्तापिती करना उसके नरे शक्रूरा मैर वारा वारा ने किया तो अंदर क्या गया था ठीक ऐसे ही यहां पर एक तो मक्केल किया ग़ 小 Прав There in Prak पाली में जो इसका मख्याले किया गया तो यह पोंट भूप से तो नेंतर नहीं कर पआई तो ऐसी स्थिति में 1941 के अंदर 1941 के अंदर मेवाड महराना सरदार सिंग मेवाड महराना कौन थे सरदार सिंग इस सरदार सिंग के नेतर सरदार सिंग के कारेकाल के अंदर 1941 के अंदर मेवाड भील कोर की स्थापना की गई किसकी स्थापने की जाती साफ मेवाड भील कोर की स्थापना की गई 1941 के अंदर और इस मेवाड भील कोर का मुख्याले जो बनाया गया इसका मुख्याले कांपर बनाया गया खेरवाडा के अंदर मुख्याले बनाया गया तो अब विलोनी इस मेवाड भील कोर की स्थापना से इस भील कोर के स्ताफ़ा से जहां जहां पर इनका हिंसक विद्रों हो रहा था उस विद्रों को कुछले दिया बात समझे माई यह नहीं आई पापस से समझे लो बीलों का प्रारम्भी का अंदलों कब होता है अठार सो ठारम्भी किन के आगमन के बाद अंग्रेजियों के आगमन के बाद आंदलों होने का मुखे कान क्या था बोलाई कर रखवाली कर पर रोक लगाना और वनोतपात के उपर करे लगाना इसके एवज में जब इन्होंने वनौतपात पर रोक लगाई और बोलाई और रखोली कर पर रोक लगा दिया तो ऐसी श्तिती के अंदर इन्होंने हिंसक आंदूलन चलाया और इस हिंसक आंदूलन चला और को जो कहां पर पड़ता है पाली के अंदर जब मेवाड के अंदर भीलों का ज्यादा विद्रोफ होने लगा तो ऐसे इस्तिति में उस पर नियंतर नखने के लिए उनिस सो इक्तालीस के अंदर किसकी स्था आपने की जाती है मेवाड भील कोर की और इसका मुख्याले कांपर ए खेरवाडा आपको मालूम होगा खेरवाडा भी कांपर पड़ता है उद्यपूर के अंदरी पड़ता है इस वहत मेवाड माराना कौन ते सरदार सिंग जी कौन 50 को है कि इनके माधयम से इनको कुछल भी दिया गया हूँ केशकूला की कचले गए कॉला करण शिद सथा था कि इन द्रीणों का कोई नेतरतों करने वाला यह नहीं था किसी नेतarm करता क लिगता और क्या अपनने आप को यह लिगा ना क्यूंकि आंब बहुता होता है वो क्यों होता है उसके कड़ी समझेंगे अपने देखें अब 1840 के बाद में जो आंदुलन होता है इस आंदुलन का मुख्य कान क्या था इसका मुख्य कान एक तो यह था कि भीलों की जो प्रम्प्राएं थी इन प्रम्प्राओं में हस्चेप करना इनके अंदर दिरे दिरें का हस्चेप बढ़ने लगा उनके जो धार्मिक मामले थे धार्मिक मामलों के अंदर भी क्या होने लगा दिरे दिरें का हस्चेप बढ़ने लगा जैसे बिलों की प्रम्प्राओं में हस्चेप के अगर बात करते हैं आपको मौलम है डाइन पढ़ता है बिलों में पाई जाती है क्या होती है डाइन पढ़ता है किसी भी औरत को जैस पापलर आज भी है इनले Archives होती है कोई महिला बैचरी बदकिस्मतै से किसी के घर में चली गई फ्रिवेस कर गई औसी वां पर कोई नड़का बिमार हो गया यहकोई मरे गया दो पॉला गोशित कर दिया जाता है और फर्ण को पथ्रों करा कि उनके मारी जाती है और समाचे कतरी सanor को बेश्वित कर दिया जाता है पाशक के समानने जीवन हो जाता है एसी डाइन फरता ही है और बाद में डाइन को माणने की बिनके हमपर प्रमप्रा थी एक अंग्रेजु ने इसके आपर रोक लगानी कोशिश की और 1853 इसवी के अंदर कम साथ 1853 में आपका मालम वोना ची डाइन फरता को अवेद गोशित कर दिया खेरवाडा में मिवर्ड महाराना सवरूप सिंग ने डाइन पड़ता को अवेद गोशित कर दिया और इसके अपर रोके लगा दि भीलो निसवाब इसको अपनी मैं इनके धार्मिक मावलों में सेवका भी Jr आता है ए आपको मौलम है किस आफ दोते को बहुत पूझते हैं कि इसको रिश्ब देव जी इत मुझाया रिश्ब देव जी और उर किस नाम जानते है कि सब जानते हो इसित और ले का धनी क्या कहते है अपने इसको दो लेव का धनी और आदिवासी लोग इसे कालकाजी के नाम से जानते है आदिवासी क्या बोलते है कालकाजी और आदिवासी कालकाजी कोन है महादेव आदिवासी कालकाजी कोन है महादेव आदिवासी जो भील ग्राशिया है यह तो उनको कालकाजी के नाम जानते हैen रीषभ देव आपको मालम है जयनिश्य वित्त्र है Manhattan के संहें के स्राइख की जाता है क्योंकि इस मंदिर में जो सारी काम होते को किस से होते हैं के सरश ही होते हैं की कने कि पानी से पानििस डाले के संधि garlic याता है फुजयव कि जाते हैं तो केसर से की जाती है तो पूर्य मंदिर के अंदर देंगो हमेसा केसर की महक रहती है झाल और केसरिया नाए्सका न॥्य कोनको नदर ऑच उघे सा चीह चाट जाती है यह कोन से गाउय के अंदर रहे हैं कोन से Dieu का से अंदर अम्दर पूछते हैं जो अपने आदिवासी हो कालकाजी के नाम से पूछते हैं और जो अन्य और वेश्णों वगरा जो ध्रम हिंदु ध्रम के लोग हैं वो सारे इनको महादेव यानि शिव जी की रूप में इसकी पुजा करते हैं तो देखा जाया तो यह सामपर्दिक सामपर्दा है जेन पुजारी अब देखो जेन पुजार जो चंदर्राज भंडारी जो यहां का पुजारी था अब यह आदिवासी साहब इसको बहुत मानते थे उनके लिए तो बगवानी था आपको मालम है भील कभी केस्रिया नात की जूटी कसम नहीं घाते और केस्रिया नात के सड लिए पार केस्रिपर पानी पीकर कभी जूट नहीं बोलते हैं ऐसा इसा की बेलूग के बारे में का जाता है तो चंदर्राज भंडारी को इनखुल ने कर दिया इसके पच्छी अटा दिया मुक्य पुजारी के पच्छी अटा दिया और केस्रिया नात जी क्या करता है अपने पुजारी पुइंट करता है और सारा उसको देवस्तान वाग अपने नियंत्रण में ले लेता है ऐसे काम वहापर हुआ कि सब्सक्राइब बंदारी को मुखे पुजारी के बच्छे अठा दिया और यहां का पूरा नियंत्रण सरकार ने अपने हाथ में ले लिया तो ऐसे स्थिति में इस संद्राज बंदारी ने बेचरे बहुले बाले भीडू को बढखा दिया देखो इन्होंने आपके रिशे नाज जी आपके कालका जी उसको हड़प लिया आज उन्होंने अपना नियंत्रण किया है कल आपको मेरे को जाने सरो का है आज कल बहुले बाले थी और बिल्कुर सब चंद्राज बंदारी के बैकाव में आकर उनके बढखाने पर यह भिलोनी वापस हिंसक आंदोलन सुरू कर दिया और यह हिंसक आंदोलन सबसे ज़्यादा जो होता है उस वाद दूंगरपूर बांसवाड़ा के अंदर भी होता है हम प अंग्रेजुन की बटालियन थी उसको करीब 800 भीलो ने चार उत्रब से गहर लिया था और उनको कहीं जाने का रास्ता ही नहीं दिया और हालत यह होगी कि साब भी इनका शिकार करेंगे इनको मारेंगे हालत ऐसी होगी तो ऐसी स्थितिय के अंदर जो अंग्रेजुने इस लिए नहीं रोकेंगे तो इस चंदर्राज बंडारी नहीं वापस भी लों को सांत किया इस कारण से धार्मिक बाउनाओं के आहत होने से इन्हों ने तो ठारह सो चालिस के बाद में तो ठारह सो सार्थ तक ये विद्रों हुआ इस विद्रों का ये अपने आप ही दमन ह चाहता है अगे वात फेल चीजे तो प्राध़की विद्रों में आपको देखो जड़ा है यंप पालनीज दूरता नहीं है जो दो करियाद करने बोलोज़ करने तीश्ट्रे आपको जोद पूलिजन याद करनी है एक मीर वाड़ा बटालीन न outlook करना परेट कब भीद कोषित के चाथ 553 कंदर कहां पर एक फिर्वाड़ा में धितल आरण सवरूप सिंग ने की तीचे रिखस्रब्देव जी जिसको किस नाम जानते हैं किस्र yayarnaत कुर्श नदी किनारे, कोर्श नदी किनाबे, आदिवास, इसको किस नम जानते हैं कालका जी के नाश जानते हैं तो यहां का पुजारी कौन ता? चंद्राज-बंडारी जिसके बहकाव में आकर बीलों ने हिंसक आंधोलन चुन्सराव किया हrän और बाद में इन्हीं के निवेधन के प्रिया इन्हीं के समझाने पर बेलों न यह आंधोलन समाथ धा तो देगो अपने समय करें और और अपने लिखने का काम करेंके लिए गस ऑंब कि भगत पंथी आंदोलन कि ये आंदोलन देखो अपने पड़े भी बिल्लों के ये इसरित परवाव настоящam है इनका कोई नेतरतों करता नहीं था ठागया कोई ना पढ़ा पने यह थे बी तो को छोटे गल्टे स्प्राव नहीं था अनूज समाथ सिदार नेतरतों चुछah अंदूलन होते हैं एक तो हम सु भगत्पनत्पी आंदूलन का सो पहले देको अपन भगत्पनति आंदूलन की बाते करेंगे बगत्पनत्प अंदोलनः शुरु करने का आपको मॉलमब स्रेकं को जाता है और इसके कि गौविंद्गरी ना अब गौविंद्गरी के बारे मंदे को बात करेंगे जैके गौविंद्गरी के बारे में चर्चा करें तो सबसे पहले तो इसका जनमिस्थान किसका जनमिस्थान कौन सा है जनमिस्थान के बारे मंदे को अपन चर्चा करते हैं तो बताई जनमिस्थ में घंच वे से बिलकुल तित्थी की बात करें तो 20 दिशंबर 28808 को इनका जनुवा ब्लकुल बंजारा बंजारा परिवार और बंजारा बिल्कुल एक निर्धन परिवारता साब एक निर्धन बंजारा परिवार के अंदर साब इनका जनम में होता है ऐसे वाला आदम नहीं था बिल्कुल गरीब आदम था ठीक है अब गरीब था तो इसकी शिक्षा दिक्षा तो शिक्षा की बात करें पढाने में ऐसमर्थ तो इसकी देख़गो जो थिक्सा होती है ना होती है कॉटा बुंदी कॉटा बुंदी में आखाड़ इंधियो राजग्री और इस राजग्री के यहां मंद्र में ही इसकी सिक्षादिक्ष्या होती है कहने का मुल्ब सुरूत se इनका जीवन एक नरके जीवन ये जीते हैं अगर ये अपनी प्रमप्राओं के अंदर अपनी सोच के अंदर अगर ये बदलाव कर लेते हैं तो इनका जीवन भी सुदर सकता है तो इन्होंने अपना पूरा जीवन ही इन आदिवाशियों को समर्पिति कर दिया और सुध्य चुन्हाश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश् इनूह ने नारा दिया था वड्दू की और लोटो हमारे ध्रंग के अंदर जो आडंबर आगे थे जो पाखंडवाद आ गया था इस आडंबर और पाखंडवाद को समयाथ करने थे प्रोचन सुननने के बाद में उनकी रखेल जो ननी जान थी उसको उसने उसको वेशाय के समान बताया था तो उसी ने जहर देकर जिसकी हत्या करवाई थी करवाई थी करवाई थी तो ऐसे देखो उद्यपूर के अंदर 1881 में स्वामी दयानंद सर्श्वति से मुलाकात ह और इन्हों ने भी अपना पूरा जीवन बहिलों को समर्पित कर दिया और यह भी स्वामी जी की तरह एक सुद्धी करण आंदोलन चलाना चाहते थे तो बहिलों के अंदर ये धार्मिक और शामाजिक दोनों ही परकार का सुदार करने के लिए आंदोलन ने चलाया तो आंदोलन के सेढ़ी में भी अपन उसको रख सकते हैं क्योंकि भीलों में इसने धार्मिक और शामाजिक दोनों ही इस तरहों के ओपर इसने क्या क्या सुदार किया भीलों ने माना भी साहब इसको और देखते देखते इसका अंदोलन एक बड़े चेतर के अंदर फेले जात सबसे उत्तम तरीका एक है कोई भी विक्ति किसी भी इंसान को उस्थाने का तरीका एक ही होता है लातों से और लकड़ी से भी है किसी को नहीं सुदारा जा सकता है और वो मुर्ख लोग होते हैं जो लातों से और लकड़ी से किसी को सुदारते हैं एफेक्ट बात है किसी को उसकी psychology change grow अगर विक्ति की मान सकता बदल जाती है ना और वो खुद कुछ सोचने लग जाता है तो ही वो कुछ करेगा आप में से इसे हैं कि लोगो जबरदस्ति गरवालों ने बाई और वी नोक्री है और और वी नोकरी के अंदर है तो या कर वाले चाहते है कि मेरा सश्क्या या मेरी सोठी भी लग जाई अब को जबरदस्ति साब बेज दिये और आपकी इच्छा नहीं है ना जिंदिन लाय को झाल टंदक्र ने लगोगी यह अपना मनी है इसको बदल लिया कि मैं कर सकता हूँ तो निश्चित रूप से अपन करेंगे और मैं नहीं कर सकता हूँ यह सोच लिया तो चाहिए होने वाला काम है ना वो काम भी नहीं होता है ऐसा है देखो इस गौविंद गिरी निसाब किया बीलों के साथ गौविंद बीलों में सामाजिक और धार्मिक दोनी श्त्रों के उपर सुधार करना चाहते थे और दोनों श्त्रों पर सुधार करने के लिए सबसे पहले नोनी जो तरीका अपनाया वो अपना अपनाया धोनी का है किसका अपनाते साब धोनी का यह धोनी की स्था अपना करता है और धो ृइं नहीं बतता हूं का अभी कि स्टाब आप 106 कि के अंदर अपने क्व हुआ बैडसा यह पिए धर सद्कोई टो बाद्शा करने ऊद्ष गाना इस बांशा कोई राजओ कोई आप दोदो आप वह सब और परते धुनी के ओपर एक कोतवाल नुक्त कर दिया और भीलों को बोला, अब समझाओ कि अपना आपदे को धुनी क्या है भीलों को बोला कि जो भी धुनी की सदसेता लेगा या धुनी की जलाएगा अपने गर पे या धुनी की सदसेता लेगा इसको धौनी के नियम मानने पड़ेंगे आपसे कोई भी वादिवाद होता है तो उस वादिवाद को फुर्टाने काम कौन करेगा कौत वाल करेगा जो धौनी जलाएगा उसके लिए नियम फिक्स कर दिये तो धौनी की सद्वादे सतर लेगा कि वो एक तो नितिह स्थ्नान करें परेजा क्या करेगा नितिह स्थनान न करता है प्रहला काम तो क्या स्राब का सेवन बंद थीक है और सराब के साथ साथ उन्होंने कहा कि मास का सेवन बंद स्राब और मास का से यह बंद करना पड़ेगा तीशर साब आपसी जो मनमुटाव हैं इन मनमुटाओं को कोतवाल के माध्यम से छुद जाएंगे किसके मादम जे कोटवाल सुल जाएगा आपको कचरी में जाने की कचरी में जाने की जूरती नहीं है कचरी का मलब राज़ा इसको ठाकुर साब के बाद जाने की जूरती नहीं है इनको यह सल जाएगा और बच्चों को जो बच्चे आपके इन बच्चों को इस्कूल भेजना पड़ेगा तो ना तो कभी आपके गर में डाकना आएगी ना कभी भूद प्रेत आएगा ना कभी कोई जैसे तंत्र मंत्र जो विद्ध्य होते हैं जैसे मूठ छोड़ना अगरार कहीं चीज़े होती हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा यह सारे अपने आप ही दूर बाग जाएंगे डर लगता है ना जिसको डर लगे रात को बसा नमान जी का नाम लेले ना अपने आप ही बाग जाता है भूत प्रेत जो भी होते हैं ना उनक क्या क्या साथ यह इनको परकाया कि यह तो नियम मानने पड़ेंगे जगडूं को कोतवाश उल्टाएगा और जो दुहें की साब ना करेगा तो किसी परकार का उसको अन्याय का परतिकार करना पड़ेगा उसको ठीक ना न्याय का पक्स लेगा अन्याय का परतिकार करेगा अब सोचो जो आदमी कभी इसनान नहीं करते दिए कभी-कभी प्रोजनान करेंगे प्रेलर डाइक कुन करता है पॉन्दस दिन सो नहीं नहीं फिर पेग लगा लिया ठीक न और जैसा खाए अन वेसा होए मन इस आपको मालम है न जैसा इनसान अन खाता है न वेसा ही इनसान का क्या हो जाता है मन हो जाता है अब पास्विक अन खाओगे यानि कि राक्षस ही बोजन करोगे तो आपकी परवर्ति भी कैसे हो जाएगी राक्षस जैसे हो जाएगी और आप अगर मानसिक बोजन खाओगे मनुस्य जैसा बोजन खाओगे तो आप भी कैसे रोगे मनुस्य जैसे तो सोचोगे यह तो फरक बढ़ता है कि साकार और मांसार के अंदर और प्रक क्या है मांसार अपना बोजने गया महाराम से सब्सक्राइब करके आते हैं गर में कुछ जो पैसे थे उसारी दारक आघ्मा संभा दिए गर वालिटियों पैसे मांगती है पैसे तो हगे कहां से आते existip that if आनी लग जाएंगी जैसे आनी लग जाते किम से तो बूत नृफट में लग है आपने कभी पूले आदमी उनके कभी बूत नियुक्ती वे देखिए हैं उनके कभी चोटी कटी वी देखिए अबने है उस्द ट्री औरत अती है चोटी काण के ले जाती है सना ने सुना तो पैसे वाला या म्इडिल क्लास बिंग है सकी मेने आज तक तो किसी कोटी कर टीवी सुनी ना उनके बूत नहीं देखी कभी आए नहीं